हेलो डियर स्टूडेंट्स, बच्चों, आज आपका जनरल नॉलेज यानी GK का एग्ज़ाम है और आपको अब तक जितना भी GK में पढ़ाया जा चुका है, जितने भी चैप्टर आपको पढ़ाए जा चुके हैं, आपने लर्न किए हैं, उसी में से आपको आज ये क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो ये पूरे जो क्वेश्चन पेपर है बना हुआ, ये टोटल फिफ्टीन मार्क्स का है और आपने ये क्वेश्चन पेपर थ्री आवर्स के भीतर कंप्लीट करना है। ओके बच्चों, तो आपके पास जो आंसर शीट है उसमें सबसे ऊपर सबसे पहले आपने अपनी डिटेल्स लिखनी है, अपना नेम, क्लास, सब्जेक्ट, डेट, ये सब डिटेल आपने ऊपर फिल करनी है। उसके बाद आपने क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करना है। तो देखें क्वेश्चन नंबर वन, तो ये जो है जितनी जो इसमें थ्री क्वेश्चंस हैं, ये टोटल कितने मार्क्स के हैं? फिफ्टीन मार्क्स का है। ओके बच्चों, तो चलिए आपने क्वेश्चन भी लिखना है और फिर उसका आंसर लिखना है। तो क्वेश्चन आप लिखेंगे, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, which Indian university was the first in the world, यानी कि विश्व में जो पहली यूनिवर्सिटी थी इंडिया की वो कौन सी थी? तो विश्व की पहली यूनिवर्सिटी इंडिया में थी। आपको आपने पढ़ा होगा कि वर्ल्ड में जो सबसे पहली यूनिवर्सिटी थी वो कहाँ पर थी? इंडिया में थी, इंडियन यूनिवर्सिटी थी वो, ठीक है। तो उसका नाम क्या है? तो आपने इसका आंसर लिखना है, नाम आपने लिखना है इस यूनिवर्सिटी का, ठीक है। आपने इस तरह से सबसे पहले आपने नाम लिखना है और फिर आप लिख देंगे कि मतलब दिस यूनिवर्सिटी, आप नाम लिखना है, this university was the first in the world. Okay, question mark, जब आप क्वेश्चन लिखेंगे तो क्वेश्चन मार्क आप जरूर लिखेंगे और जब आप आंसर लिखेंगे तो लास्ट में सिर्फ फुल स्टॉप डॉट लगा देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, who was the king of the ancient Greek kingdom of Macedon who invaded India in 326 BC। तो इसका मतलब मैं आपको बता देता हूँ कि who was the king of the ancient Greek, यानी कि प्राचीन ग्रीक का वो कौन सा राजा था जो kingdom of kingdom of Macedon, यानी कि जो किंगडम था मैसेडन, एक ग्रीक में, यानी कि जो ग्रीक बहुत बड़ी कंट्री थी उसमें एक छोटा सा एक एक राज्य था, उसका नाम था किंग, किंगडम यानी कि राज्य था, उसका नाम था मैसेडन। ग्रीक कंट्री के अंदर एक राज्य था जिसका नाम मैसेडन था, तो उसका राजा कौन था, ठीक है। और उस राजे ने हु इन्वेडेड इंडिया, इन्वेडेड मतलब आक्रमण किया। Who invaded India in 326 BC यानी कि 326 बीसी बीसी आपको पता है कि ये एक सन है, यानी कि आज से 2000 साल से भी पहले का ये सन है। तो उस समय उस राजा ने क्या किया था? इंडिया पर आक्रमण किया था। तो उस राजा का नाम क्या है? तो आपने पढ़ा है इसको, इसका आप आंसर लिखेंगे। उस आ, आ, जो किंग था एंसेंट ग्रीक का, यानी कि किंगडम किंगडम ऑफ मैसेडन का जो किंग था, राजा था, जिसने भारत पर आक्रमण किया था, उसका नाम क्या है? तो आप उसने, आपने उस राजा का नाम लिखना है। और थर्ड क्वेश्चन आप देखिए, what prize won Malala Yousafzai in 2014? तो मलाला यूसुफजई को कौन सा सम्मान मिला था, कौन सा प्राइज मिला था, कब? 2014 में। तो आपको पता है, आपने लर्न किया है ये, आपने उस प्राइज़ का नाम लिखना है, ठीक है, कि मलाला यूसुफजई को कौन सा प्राइज़ मिला था। नेक्स्ट देखिए question number three. Question number three क्या है? टिक द करेक्ट ऑप्शन. तो क्वेश्चन क्या है? Which is India's first satellite? Option आपके पास है चंद्रयान, आर्यभट्ट या शिवाजी। तो जो भी सही ऑप्शन है उस पर आप राइट टिक कर देंगे। ओके, नेक्स्ट देखिए, who is the writer of the book the adventures of the Winnie the Pooh? The adventure of Winnie the Pooh ये एक किताब है, तो इसके राइटर कौन है? P L Travers, A A Milne या सी रोल्ड डल। तो जो भी होंगे, जो भी राइट ऑप्शन होगा उस पर आप टिक कर देंगे। लास्ट देखिए, who is world's biggest steel producer? विश्व में जो स्टील को जो प्रोड्यूस करते हैं, स्टील आपको पता ही है घर में यूज़ होता है, कई सारी चीज़ें बनती हैं स्टील से। तो दुनिया में जो सबसे बड़े स्टील के प्रोड्यूसर हैं वो कौन है? लक्ष्मी मित्तल है या फिर नारायण मूर्ति है या फिर एलोन मस्क है? ठीक है, जो भी सही है उस पर आप राइट टिक कर देंगे। ओके, इसी तरह से आप देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? फिल इन द ब्लैंक्स. तो इसमें क्या करना है आपको, आपने फर्स्ट देखिए क्या है, डॉट डॉट यहाँ पे आपने फिल करना है। Is the biggest rodent in the world. तो ऐसा कौन सा रोडेंट है जो विश्व में सबसे बड़ा है? ठीक है, रोडेंट का नाम आपने इसमें लिखना है। सेकंड है I need a, तो यहाँ पे आपने उस बुक का नाम लिखना है। To know the meanings of word, ऐसी वो, वो कौन सी बुक होती है, उस बुक का नाम क्या है जिसमें हम वर्ड्स के मीनिंग जान पाते हैं। ठीक है, थर्ड है a Japanese warrior is called Japanese warrior को क्या कहा जाता है? वो आपने यहाँ पर लिखना है, ठीक है? फोर्थ क्वेश्चन क्या है? फोर्थ क्वेश्चन है मैच द कॉलम्स. तो फर्स्ट है वेरी स्मॉल बोट। आपने देखना है यहाँ जो चीज़ लिखी है वो उसी से रिलेटेड चीज़ यहाँ लिखी है, तो आपने मैच कराना है, ठीक है? वेरी स्मॉल बोट, यहाँ इसमें से कौन सा है, कौन सी है वेरी इस, इस कॉलम में से आपने देखना है कि कौन सा वेरी स्मॉल बोट कौन सी है। फिर वेनिस सिटी, वेनिस सिटी से रिलेटेड यहाँ क्या है। ताजमहल, ताजमहल से रिलेटेड यहाँ क्या है, उस पर मैच करना है। मौर्य डायनेस्टी, वो आपने देखना है यहाँ पर क्या है। फर्स्ट इंडियन वुमेन गवर्नर, वो यहाँ कौन है, तो वो आपने लिखना है, मैच कर देना है, ठीक है बच्चों। तो इस पूरे जो ये वीडियो है इसको आप पॉज कर दीजिए, जैसे यहाँ पर आप पॉज कर दीजिए इसे और फिर ये क्वेश्चन लिख दीजिए, ठीक है। जैसे यहाँ पर एक बार आपने क्या किया, इसको पॉज कर दिया, एक जगह पर पॉज कर दिया और फिर आपने क्वेश्चन लिख दिए और फिर उसके आंसर लिख दिए, ठीक है। तो इसको क्लियरली हैंड राइटिंग पर बहुत जोर दीजिए, हैंड राइटिंग आपकी एकदम क्लियर होनी चाहिए, बिल्कुल साफ़ सुथरी हैंड राइटिंग होनी चाहिए आपकी, ठीक है बच्चों। तो wish you all the best. अच्छे से इस क्वेश्चन को, इन क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए और शाम को पाँच बजे से पहले पहले इसे आप ड्रॉप कर दीजिए स्कूल गेट पर। ओके बच्चों, wish you all the best.